कर दोस्कार दोस्तों मने नाम कर दोस्का है स्वागत आपका सड़ी एक एजुकेशन प्लाटफॉर्म में जैसे एक न्यूस आ दी है कि युनाइट स्टेट्स के लेबरेटरी ने फ्यूजन लेजर फ्यूजन रिकॉर्ड को स्टाबलेश कर लिया है यहां पर उनने न्यूक् को अचीव किया है तो मतलब लगभग जो यूस के ग्रिड की टोटल कपैसिटी है उसका साथ सो टाइम ज्यादा इलेक्सिटी प्रिड्यूस की गई थी न्यूक्लियर एक्सिटी जो है वहां पर प्रिड्यूस की गई थी और कहा जा रहा है कि अगर इस तरह के जो एन है जो इस तरह के साइंटियर रिसर्च है अगर वो सक्सेस्फुल हो जाते हैं तो पूरे वर्ड को जो इलेक्सिटी सफिशेंसी की ज़रत है आने वले समय में जिस तरह से इलेक्सिटी की शॉर्टिज हो सकती है जिस तरह साब देखेंगे नॉन रेनिबल एनर्जी जो है व और सातीसाथ हमें यह भी पता चलेगा कि सन में जो इन पूज़न होता है किस तरह से होता तो यह आपको यह भी पता चलेगा कि फ्यूजन Państ लिक तरह होता है तो नेश्चनल आज हम एक सब में itelेड बाद के बाद के बारे में बतातू हूँ यह jakieś klasters इसका कोई प्लांट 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 नहीं था यहां पर टेस्टिंग बंद कर दी गई और तब से यह जो पूरी की पूरी लेब है वो fusion research में लग गई और अब कहा जा रहा है कि लगबग 30 साल के बाद यह breakthrough आया है जहां पे वो sun जैसी situation को recreate कर पारें जिस तरह से आप देखते हैं कि आपके sun में जो energy create होती है वो यहां पे create करने की कोशेश हम nuclear fusion से कर देखते हैं तो इस वीडियो में जानें कि fusion और fusion में क्या difference और fusion के क्या advantages और भारत जैसी country जहां से क्या सीख सकते हैं हमारे जितने भी वीडियो जाते हैं से पीडियाप में टेल्गाम चैनल अट्डरेट का पिल लाइव से डाउनलोड कर सकते हैं सबसे वहले हमने term सुना nuclear fusion तो देखते है nuclear fusion होता क्या है देखो जब हम बात करते है fusion की त जो है वो create की जाती है यहाँ पे आप देखेंगे कि nuclear fusion जो है वो sun को भी power करता है मतलब sun में जो आप energy देखते हैं जो आप sunlight देखते हैं वो सब fusion के method से आती है sun इसी energy को harness करता है और आपको एक unlimited energy provide करता है तो similarly हम भी इसी energy को या इसी prototype को harness करके renewable energy जो है unlimited हम प्राप्त कर सकते हैं अब यह usually जो है वो achieve किया जाता है दो isotopes of hydrogen को combine करके तब ही हम कहते हैं इसको fusion है दो isotopes का हम पे fusion होता है deuterium का और pritium का यहाँ पे आप देख रहे हैं कि इनको fuse किया जाता है और एक single component यहाँ पे बनता और उससे energy जो है वो release होती है अगर आप nuclear fusion reaction की बात करें तो दोनों nuclear को पास दाना जरूरी है दोनों को force से active कराते हैं एकसाद glue किया जाता है small distance होता है small distance force यहाँ पे अपलाई होता है तो इससे कहा जाता है बहुत जादा waste भी नहीं होता और यह जो reaction होती है यह controlled होती है तो याद रखिएगा fusion reaction हमेशा controlled होती है small distance forces से यहाँ पे पास मिलाया electricity जो है uninterrupted बना सकते हैं सबसे भी आता है fusion जो है वो safe होता है clean energy का source future generations के लिए बन सकता है यह अगर हम बात करें fission के comparison काफी better होता है जिससे मैंने आपको बताया कि fission में एक तो wastage जादा होती है nuclear जो material हो जादा जादा उसका residue हो आता है साथी साथ वो uncontrolled reaction होती है यह जो reactions हो होती है और सबसे बढ़िया बात है कि इस control reaction के चलते radiation जो है वो बहुत कम होती है in fact कहा जाता है कि इससे जदा radiation तो हम लोग daily अपनी life में देख लेते हैं तो बहुत अच्छी चीज है कि अगर इस तरह की जो breakthroughs है वो successful हो जाए तो पुरे world को energy crisis से बहार निकाला जा सकता है हो जाएगी यह तर्म अगर आप fusion की बात करें तो यह एक नया आप यह देखे टीम ने इसको यूज किया है कि डाइनॉस्टिक इब्रूड लेजर प्रसीशन के साथ इसको वो करने जा रहे हैं डिजाइन्स में उनने को changes किया है तो sun की जो exact working करने की तरीका है working का जो तरीक ओर थो रहे है तो positive charge particles होते हैं तो वह हीटेड़ हो जाते हैं उससे जो है surrounding आसपास का Plasma है वह भी हीट अप हो जाते है प्लासमा के वारे में जैसे हम जानते है कि plasma Finland State of Matter उता है तो जैसा ही हाई temperature हो ता है जाता है इसे कि एक सेल्फ सस्टेनिंग रियाक्शन में लग जाती है आचा सबसे वड़ी वात है इसे मिने पहले बता है यह रियाक्शन जो है क्लीन होती है और फ्यूजर जेनरेशन के लिए काफी अच्छी ये ब्रेक्ट्रू मानी जा सकती है राधर दिन हम फेशन की तरफ बढ़ें हम बहुत लाधा न्यूट्लियर स्टॉक पाइल करें उससे अच्छा यह है कि हम फ्यूजर पे रिसर्च करके हम फर्द एलेक्सिटी जेनरेशन को बेटर कर पाएं सब्सक्राइब को हम समझ पाएंगे और उससे हमें यह पता चल जाएगा कि क्वांटम स्टेट अफ मैंटर कैसे गाम करता है विग पैंग फिए एक्जाट्लि क्या थी कैसे विग पैंग के थू यह सारे जो प्लानेट्स हैं या पिजितनी भी सेलेस्टिय और कि पाल प्रीट हुआ है जससे को अपसेट हम एक बात और जाती है जान लेती है कि इसली का जाता है कि मेशरेबल स्क्रीज होता है माष में और mass energy equivalence जो है अचीव किया जाता है, तो technically speaking, fission is a technique through which the nuclear material splits into two or three particles, तो यह यहाँ पर important बात है, समझने की, कि large nuclei होता है fission में, और small nuclei होते हैं आपके fusion में, और इसी तरह से यह जो mass होता है, यह energy में convert होता है fission के case में, तो यह important बात हैं, यह facts जो हैं, आपसे exam से पूछे जा सकत करते हैं, तो आचा करता हूँ, यह चीज़ा आपको समझ में आएंगी, और वेट करते हैं, इस breakthrough के further final results का कहा जा रहा है, कि September में इसके results आने लगेंगे, पता चल जाएगा कि exactly, जैसा scientist सोच रहे हैं, क्या वैसा करने से, हम electricity generation को अच्छा कर पाएंगे, तो आचा करता हूँ